नमस्ते दोस्तो एग्रिपॉंट जैट इंस्टिटूट के इस दिजिटिल ओनलाइन प्लेटफर्म पर सभी क्रिशिव दार्थियों का हार्दिक स्वार्थ और अभिननदन मैं ज़स अनदावा डिरेक्टर ओफ एग्रिपॉंट जैट इंस्टिटूट बिकानेर जैसे सभी प्रियाब दार्थियों पता है कि लोगडाउन टू के कारन ओफ लाइन क्लासों का संचालन संभल नहीं है इसलिए एग्रिपॉंट जैट इस्टिटूट क्रेस कोर्स लेके आया है एग्रिकर्टर के विदाथियों के लिए क्योंकि बोर्ड के पेपर है वो आगे हो चुके हैं तो उनमें काफी टाइम अभी पैंडिंग है क्योंकि अभी डेट आई नहीं है तो वो टाइम का यूटिलाइजेशन करने के लिए एग्रिपॉंट जैट इस्टिटूट क्रेस कोर्स राजस्तान के सभी विदाथियों के लिए लेके आया है जिसमें हम क्रेस कोर्स में आपको जो जैट का पैटरन है वो किस परकार से रहेगा जैसे कि जैट के अपने बात करें तो जैट में किते की सुनाते हैं 120 की सुनाते है जैट का जो अपना पैटरन रहता है उसमें टोटल किते की सुनाते हैं 120 की सुनाते हैं जैट में 120 क्यूशन में तीन बागों में ड्वाइडेशन के हुए है एगरिकल्चर, बाइलोजी और कमिस्ट्री तीनों के कितिया आएंगे एगरिकल्चर के 40 बाइलोजी के 40 और कमिस्ट्री के कितिया आएंगे 40 अगरिकल्टर को तीन बागों में ड्वाइडियसन कर दिया है जिसमें एक है एगरोनॉमी होगी, होटिकल्टर होगी और एनिमल हैजमेंटरी होगी एगरोनॉमी के पंदराग क्यूशन, होटिकल्टर के पंदराग क्यूशन और एनिमल हैजमेंटरी किते आते हैं 10 तो टोटल कित्य होगे इलाके 40 इसी परकार वाय लोजी में वोटनी से लगबग 20 कुशन आते हैं जूलोजी से लगबग 10 कुशन आते हैं और जो 12 क्लास में आपके बायो टेक्नोलोजी और एंटोर पैथो का दिया हुआ है असले बस उसमें से आपको 10 कुशन मिलेंगे कमिश्टी की बात करें तो 40 आएंगे तो लगबग 30 कुशन और इन और इन और इन और इन के मिश्टी में से आएंगे और 10 कुशन जो 12 में आप बार्ड के लिए सोयल के मिश्टी पट रहे हो उसमें से आएंगे तो यानि की टोट इसको दोराने के लिए इस बार आपके सामने क्रेस को प्रारब कर रहे हैं तो जिसमें आपको एगरी पॉइंट की युवा मेंती टीम पॉइंट टू पॉइंट देखो सलेब्स करवाने के लिए किस इन कांसे पुट वहता है उसके लिए एक पॉइंट के पास है काफी वर्सों से जो फैकल्टी जैट में आईशियर में बढ़ा रही हैं वही फैकल्टी आपको आदेन करवाएगी जिसमें तांकि आपका जिता मैटर हम ओनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म के माधियम से विजाथियों को देंगे उसमें से ज्यादा स जैट इंस्टीट की जो युवा फैकल्टी है वो जो करवाएगी आपको ओनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म पर उत्ता आप कवर कर लेते हो तो आप टॉप हंडर्ड में आपकी रेंक आ सकती है युनिविशिटी जो पांस युनिविशिटी हैं कौन-कौन सी हैं उद्य क्रेस कोस में ही सेलेक्शन हो जाए तांकि आपका एक वर्ष और पैसा दोनों क्या हो सेव हो तो इसलिए हम ही चाते हैं कि इमानदारी से देगो एग्री पॉइंट जैट इंस्टीट जो काम कर रहा है गत वर्षों से जिसके प्रिनाम एक बड़ी अर्जल्ट सबस्यादी केंबस में सेलेक्ट और टोप सो में दो वर्ष से 25 रेंग जनल की आ रही है और पिछले वर्ष एडिवले समने वर्ष की फर्स सेकिंड थर्ड रेंग एगरी पॉइंट जैट इस्टीट के नाम रही है जो कि एक रिकोर्ड है अपने आप में और उन रिकोर्ड़ों को पेपर तो मैटर की किसी भी प्रकार के हम कमी नहीं छोटेंगे हम जाएंगे कि जो बहुत ही कम मीडियम फीस हमने इस ओनलाइन डिजिटल इप्लेटफोरम में जो आपको सेलेबस करवाया जाए रखी रही है और उस फीस में हम आपको हमारी कोशिश रेगी कि हम ज़दस ज की है वो फीस की है हमने हिंदी मीडियम की अनाउंस चार हजार पे और इंग्लिश मीडियम की जो फीस अनाउंस की है वो हमने की है छे हजार पे और एक सुचना और देना जाता हूँ कि यदि राजस्थान सरकार की गाइडलेन आ जाती है कि ओप लाइन क्लास लगाना पॉपलाइन क्लास में एग्री पॉइंट में जोधपूर और विकानेर एग्री पॉइंट जो में ऑफिस है विकानेर है और जो एक ब्रांच अपने है वो जोधपूर है उसमें आप ओफलाइन स्टडी करने आते हो तो आपको हिंदी मीडियम की जो चार जार फीस आप ओनलाइन में दे रहे हो उसमें जो टोटल फीस होगी उसमें चार जार हम आपको क्या कर देंगे कम कर देंगे और इंग्लिश मुडियम की जो टोटल फीस हम आप लाइन क्लास क्रेस कोर्स की रखेंगे तो उसमें 6,000 आपकी क्या हो जाएगी कम हो जाएगी और उसके साथ साथ ओनलाइन जो क्लासे हैं वो क्या है प्रार्म रहेंगे तो एग्री पॉइंट जेट इंस्टिट आप सभी प्रीवधातियों से ही उमीद करता है कि जो यह वीडियो है उसको ज़्यदा ज़्यदा आप शेयर करो तांकि राजस्तान के प्रते क्रिशी विदाति की पांथ पहुं सके तो हमारा यही मुख्या हुदेशय है कि आपको गुनुदा यूक्त कोर्स मिले आपको वही कोर्स दिया जए जो क्यूशन टेपर में आते हैं क्यूश कोर्स का मतलब होता है सिर्फ पॉइंट ती पॉइंट दाना है स्लेव सपने को सारा 혀 कवर करना है लेकिन कॉशन कौन स तोपिक इंपोर्डेंट है उसके लिए युवा में प्षील और एक्सपिरियंस टीम जाइए जो एग्री पॉइंट के पास है और जिसकी बदोलत गतवर्स हो एग्री पॉइंट ने पते गौर्मेंट कोलेजों में एक क्रिशिव घ्यानिकों का जो सपना लेकर हमारे पास आ लोग का थी विदार्ति लॉंग टरम में olması साल वाले भैंट में थे उनका इस रह गया था वह रहा हैं उसम Next दोर घंण हो किलिए और और कि रहर ऑगा है कि तो घर रहे हैं हमारे लिए शुर्क श्रुक्शित हिए प्रिया वदार्तिயों सभी से मैं ही प्रचेज करो ना करो लेकिन आप गर पे रहें शुरक्षित रहें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें तांकि पूरे राज़तन के क्रशिव दात्तियों के पास ये वीडियो पहुंच सके और एक गुनोता युग तो वो सलेप्स क्या है प्रचेज कर सके धन बादा